Hello and welcome friends. Google sheet सीखने की से चिरेज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की वीडियो Google sheet की है खास क्या है Google sheet में? देखिए अगर आपको कोई भी column को delete करना है तो आप उस column को कैसे delete कर सकते हैं shortcut की की मड़द से आपको सिर्फ shortcut की मदभद से delete करना है तो जैसे ही यह प्रेस करेंगे तो यह एक window open हो जाती है और अब आप क्या कर यह नीचे आए और delete values यहां पर दिया हुआ है और यहां पर दिया हुआ है delete column D तो आपको delete column D पर जाकर कर और enter press कर देना है यह column delete हो जाएगा delete हो गया अब अगर इसको भी delete करना चाहते हैं तो आप फिर press कीजिए alt shift और E तो यह आ गया और फिर नीचे आ जाएए और अब हमें क्या करना है D को delete करना है तो यहां से D को delete कर दिजिए तो यह D वाला column जो आपका आ रहा था वो भी delete हो गया देख सकते हैं यहां पर मैंने उसे color में किया हुआ था मैं आपको control Z करके दिखाता हूँ यह color में था यह आ जा जाए हूआ कर दिखाता हूआ कर दिखाता है